हेलो बच्चों मैं शिक्षा सकसे सीडीज एजुकेशन से हम हिंदी व्याकारण के विश्यों पर चर्चा कर रहे हैं आज का हमारा विश्य है प्रत्य और उस पर आधारित कुछ बहुविकल्पया प्रश्ण इस वीडियो में हम केवल प्रत्य के परिभाशा और कुछ MCQs पर चर्चा करेंगे जिसके आधार पर हम आशा करते हैं कि ये प्रश्ण आपकी परिक्षा में आपके लिए सहायक सिद होंगे इस वीडियो को हम नाइध क्लास की परिक्षा के पाठ्यकरम के आधार पर बना रहे हैं अता यहाँ पर हम प्रत्य के बारे में केवल संक्षेप में जानेंगे अगर आप विस्तार से प्रत्य के बारे में जानना चाहते हैं हम यहाँ पर केवल प्रत्य के बारे में बहुत संक्षिप्त रूप में जानेंगे ताकि आप जो है प्रत्य के बारे में जान पाएं कि प्रत्य कहते किसे हैं और किस तरह से जो है प्रत्य का प्रियोग होता है तो जादा समयना व्यर्थ कवाते हुए हम अपनी वीडियो पर आते हैं सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रत्य किसे कहते हैं जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर अर्थ में परिवर्तन लाए प्रत्य कहलाते हैं दूसे शब्दों में हम कह सकते हैं कि शब्द निर्मान के लिए शब्दों के अंत में जो शब्दांश चोड़े जाते हैं वे प्रत्य कहलाते हैं आपको याद होगा इससे पहले हमने उपसर्गों के बारे में पढ़ा था कि उपसर्ग किसे कहते हैं उपसर्ग कहते हैं जो शब्द के शुरू में शब्दांश जोड़े जाते हैं लेकिन प्रत्य किसे कहते हैं जो शब्द के अंत में शब्दांश जोड़े जाते हैं यानि जो शुरू में जोड़ा जाए वो होगा उपसर्ग और जो अंत में जोड़ा जाएगा उसे कहा यहां पर हम ये भी कहेंगे कि जो प्रत्य है वो उपसर्गों की तरह शब्दांश होते हैं यानि वे शब्दों के बात जोड़े जाते हैं और उपसर्ग शब्द से पहले जोड़े जाते हैं केवल इतना ही अंतर है प्रत्याई का अपना कोई अर्थ नहीं होता जिस तरह उपसर्गों का भी कोई अर्थ नहीं होता था और ना ही इनका कोई स्वतंतर अस्दित्व होता है यानि प्रत्य और उपसर्ग धोनों में ये समानता है कि दोनों का जो है कोई भी अर्थ नहीं होता, दोनों जो है स्वतंत अस्दित्व नहीं रखते हैं, वे जो है केवल शब्दान्च होते हैं, जो शब्दों के शुरू में और अंत में जोड़े जाते हैं, शुरू में कौ प्रत्य के अंत में जोड़े जाने वाला शब्दाश प्रत्य कहलाता है। ये प्रत्य की परिभाशा है। तो चलिए प्रत्य को और अच्छे से समझते हैं। तो है लेकिन बाद में इसका अर्थ क्या हुआ जैसे हमने परिभाशा में पड़ा था कि जो प्रत्य है वो शब्द के बाद में चलता है यानि बाद में जोड़ा जाता है इसी तरह से यहाँ पर जो प्रत्य है उसका शाब्दिक अर्थ क्या निकला साथ में पर बाद में चल जैसे यहाँ पर आप उधारन देखिए समाज जमा इक यहाँ पर इक जो है वो क्या है एक प्रत्य है और वो क्या है समाज जो शब्द है उसके साथ जोड़ा जा रहा है और जब समाज में इक जोड़ा जाएगा तो क्या बन जाएगा सामाजिक उसी तरह से सुगंद में इत जोड़ा जाए तो बनेगा सुगंधित भूलना में अकड जोड़ा जाए तो बनेगा भुलककर और मीठा में आस जोड़ा जाए तो बनेगा मिठास ये जो उपरक्त शब्द है यानि इकड और आस ये शब्दांश क्या है ये प्रत्य है यानि शब्द के बाद जोड़े जा और प्रत्य को शब्द में जोड़ा जाता है और आपने देखा होगा कि जब ये शब्द में जुड़ रहे हैं तो जो शब्द हैं वो बिल्कुल ही अलग जो है वो प्रतीत हो रहा है अब हम प्रत्य के भेदों के बारे में जारेंगे जो प्रत्य के भेद हैं वो दो तरह के क वाचक और क्रिया वाचक उसी तरह से जो तधित प्रत्य है वो आगे जो है छे तरह का कहा गया है क्रित वाचक भाव वाचक संबंध्या गुण वाचक अपत्य वाचक उन्ता वाचक और स्त्री वाचक ये जो है तधित और क्रित के आगे भेद हैं लेकिन यहां पर जो है हम इनके बारे में चर्चा नहीं करेंगे अगर आपको जो है क्रित प्रत्य और तधित प्रत्य के बारे में डिटेल में जानना है तो आप हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हैं वहाँ पर आपको क्रित प्रत्य और तधित प्रत्य पर अलग अलग वीडियो मिल जाएगी जहाँ पर आप इनके बारे में बहुत अच्छे से पढ़ पाएंगे, यहाँ पर हम केवल थोड़ा सा संगशेप में कृत प्रत्य और तधित प्रत्य के बारे में जानेंगे, तो चलिए सबसे पहले हम कृत प्रत्य के बारे में जान लेते हैं, कि कृत प्रत्य किसे कहते हैं, कृत प्रत धातू में लगते हैं यानि धातू के साथ जोड़े जाते हैं आपने ध्यान रखना है कि जो प्रते धातू के साथ जूर रहे हैं वो कृत प्रते होंगे और उषने गला है कृतान शब्द कहा जाता है यहां जो आप उधारन में देख सकते हैं लिख जमा अक यहां जो लिख है वो क्या है? वो एक धातू है यानि क्रिया है जब हम लिखना कहते हैं तो उसमें जो धातू है वो क्या है? लिख होती है और जब इसमें अक जो प्रते है वो जोड़ा जा रहा है तो बन रहा है लेखक यानि लिख तो एक क्रिया थी धातू थी लेकिन जब अक जोड़ा तो बन गया लेखक यानि वो संग्या बन गई है वो बना लेखक तो यहाँ पर जो है अक जो है वो कृत प्रत्य है और जो लेखक है उसे कहा जाएगा कृदान शब्ध कहा जाएगा यहां पर कहने का तात्परी ये हैं कि जो कृत प्रत्ते हैं उससे मिलकर जो शब्ध बनते हैं उन्हें अन्हें क्रिदान्थ शब्ध कहा जाएगा यह द्यान में रखना है और Hindu में kriya के नाम के अंत का जो ना है यानि जो कृद प्रत्य है उसे जब हटा दिया जाता है तो जो अंश बचता है वही जो है धातू होती है जैसे कहना, कहना में क्या है जो ना है अगर हम उसे हटा देंगे तो क्या बचाएगा कह, तो जो कह है वो क्या है धातू है इसी तरह से जैसे कहते हैं चलना चलना में भी अगर हम ना को हटा देंगे तो क्या बच जाएगा चल तो क्या है जो चल है वो धातू है ये जो है आपने ध्यान रखना है जब हम हिंदी में कहते हैं चलना कहना लिखना इसमें जो ना है जब आप हटा देंगे क्रिया से तो ज बच जाएगा वो धातू होगी और उस धातू में जब कोई प्रत्य जुड़ता है उसे कृत प्रत्य कहेंगे और उसके आगे जो शब्द बनेगा उसे कृदांत शब्द कहेंगे ये जो है कृत प्रत्य में आपने शॉर्टकट में याद रखना है अब हम जानेंगे तधित शब्द कहा जाता है, यहाँ पर देखे, यानि जो शब्द कृत प्रत्य से मिलंकर बना वह कहलाएगा, कृढंट शब्द, और जो तधित प्रत्य के लगने से बनेगा, वह कहलाएजाएगा, तधितांथ शब्द, जैसे यहाँ पर जो है आपको उधरन भी दिये हैं, मानव जमाता, मानव क्या है, एक संग्या है, और जब संग्या के बाद जो प्रत्य लगा ता, और उसके बाद जो शब्द बन गया, वो बना मानवता, यानि मानव के बाद जो ता शब्दांश चुड़ा, उससे बना मानवता, और ये जो मानवता शब्द है, वो कहलाया जाएगा, तदितांत शब्द तो उसी तरह से और भी देखिए अच्छा जमा आई आगे बना अच्छाई अपना जमा पन बना अपन लड़का जमा पन बना लड़क पन इस तरह से जो है जब तदित प्रत्य जो है जब तदित प्रत्य शब्दों के साथ जुड़ते हैं तो शब्दों म भी परिवर्तन आ जाता है और उन शब्दों को जो है तधितांत शब्द कहा जाएगा जिसमें तधित प्रत्य जुडेंगे और कृदांत शब्द किसे कहा जाएगा कृदांत शब्द कहेंगे जिसमें कृद प्रत्य जुडेंगे कृद प्रत्य जो है वो धातू के अंत में और तधित जो प्रत्य है वो जुड़ते हैं संग्या सर्वनाम और विशेशन के अंत में ये आपने ध्यान रखना है और आप तधित प्रत्य के बारे में एक और जो है आसानी से आप तधित प्रत्य को याद रख सकते हैं कैसे कि जो धातूं में जुड़ता है वो क्या था? कृत प्रत्य और धातूं को छोड़कर अन्या जितने भी शब्द है उनमें जो प्रत्य जुड़ेगा उसे तधित प्रत्य कहा जाएगा आपने सिर्फ ध्यान में रखना है कि धातू नहीं होनी चाहिए क्योंकि धातू के अन्त में जुड़ेगा तो कृत प्रत्य होगा और बाकी जो शब्द होंगे उसमें जो भी जुड़ेगा वो तधित प्रत्य कहलाए जाएगे और कृत प्रत्य क्रिया या धातू के अन्त में लगता है जबकि तधित प्रत्य संग्या सर्वनाम और विशेशन के अंत में तधित और कृत प्रत्य में केवल यही अंतर है कि जो कृत प्रत्य है वो क्रिया के अंत में लगता है तातू के अंत में लगता है और जो तधित प्रत्य है वो संग्या सर्वनाम और विशेशन के अंत में लगता है आपने यही ध्यान रखना है और आगे भी जब आपको questions आएंगे अगर उसमें कभी पूछा जाए कि इसमें कौन सा प्रत्य लगा है तो आपको ध्यान में आ जाएगा कि अगर जो शब्द ह वो धातू या क्रिया है तो उसके अंत में कृत प्रत्य ही लगेगा और बाकी के जितने भी शब्द होंगे उनके अंत में तधित प्रत्य ही लगना है बस आपको इतना ही ध्यान रखना है तो अब हम आते हैं अपने बहु विकल्प्य प्रश्नों पर यहां पर हम प्रत्य क बारे में कुछ बहु विकल्पे प्रश्णों पर चर्चा करेंगे जिसके आधार पर हम आशा करेंगे कि वो आपकी परिक्षा में आपके लिए सहायक सिध होंगे तो चलिए प्रश्णों को शुरू करते हैं प्रश्ण प्रत्य का प्रियोग हुआ है लड़ाई जो शब्द है उसमें आपने धूना है कि कौन सा प्रत्य है और प्रत्य कहां पर प्रत्य होता है प्रत्य प्रत्य होता है अंत में तो आपने जो है अंत के शब्दांश को शब्द से अलग करके देखना है आपको चार आप लड़ जमा आई ये जो है सही हो सकता है लेकिन हम दूसरे options को भी रखकर देखेंगे और बिलकुल सठीक हो जाएंगे कि कौन सा उत्तर सही है दूसरा option है E E को हम अलग करेंगे तो रह जाएगा लड़ा जमा ई लड़ा जो है वो शब्द है लेकिन शब्दाश E जो है उसमें जुड़ा हो सकता है ये जो है हमें यहां doubtful है लेकिन हम अगले भी options देख देते हैं यानि लड़ को अलग हम नहीं कर सकते हैं क्यूं क्यूंकि प्रत्य जो अप्षिन जो है, वो हमारे option से हट जाता है, और चौता जो option है, वो है I, I को अगर हम लडाई शब्द से अलग करेंगे, तो रह जाएगा लडा जमा अई, लडा जमा अई, या लड़ जमा अई, ऐसा भी कर सकते हैं, लेकिन I भी जो है, वो यहाँ पर गलत होगा, हम जो है, दो options में confused हो सकते हैं I या E में तो I और E में जो है कौन सा प्रते जो है वो लड़ाई शब्द में जुड़ा है अब आप लड़ाई शब्द को देखे लड़ाई में जो है वो क्रिया क्या है लड़ना लड़ना में जब हम ना को अलग कर देंगे तो रह जाएगा लड़ यान आपके पास शब्द क्या है और आप किस तरह से जो है शब्द से क्रिया या धातू या फिर किसी शब्द को अलग कर सकते हैं ताकि आपको सही प्रत्य जो है वो हासिल हो जाए तो यहाँ पर हमारा सही प्रत्य हमें क्या मिला है आई यानि लड़ जो है वो एक धातू है और उसमें जो है आई जो प्रत्य है वो प्रयोग हुआ है तब जाके बना है लडाई शब्द और यहाँ पर जो है किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है क्रित प्रत्य का क्यूंकि धातू या क्रिया में कौन सा प्रत्य लगता है क्रित प्रत्य और आई जो है वो क्रित प्रत्य है तो किस प्रत्य को अलग कर सकते हैं यानि शब्दाश को हम किस शब्दाश को अलग कर सकते हैं जिससे हमारे पास शब्द या धातु या क्रिया बच जाए तो यहाँ पर हमारे पास चार आप्शन है आडू, अडू, उ या उ तो यहाँ पर हम ज़ाडू शब्द से एक एक जो हमा है वो हमें गलत प्रतीत हो रहा है तो जो दूसरा है वो है अडु अड़ु अलग करेंगे तो भी या तो जाब शब्द बचेगा या फिर जध बचेगा तो वो भी हमारा गलत होगा क्यूंकि जाब بी जो है वो गोई शब्द या धातु या करिया नहीं है तो उ को अलग करेंगे तो रह जाएगा जाड़, जमा उ, जाड़ जो है वो शब्द है, तो हम उ को अलग कर सकते हैं, यानि यह हमारा प्रत्य हो सकता है, लेकिन हम चोथे option को भी देख लेते हैं, चोथा option भी उ है, लेकिन जो चोथा है वो छोटा उ है और छोटा उ की मात्रा इस तरह के जो हमारे पास शब्द है जाडू वैसी नहीं होती है वो डिफरेंट होती है तो यहाँ पर जो है हमारा तीसरा आप्शन जो है वो हमारा सही प्रत्य है सही उत्तर है तो यहाँ पर जो है जाडू शब्द में उ प्रत्य का प्रयोग हुआ है तीसरा उप्रेशन है रसीला शब्द में किस प्रते का प्रोप्र जो रसीला शब्द है उसमें हम देखेंगे कि हम किस शब्दाश को अलग कर सकते हैं तो हमारे पास चार आप्शन है ला, सीला, इला या रस तो यहां पर जो हमारा पहला आप्शन है ला अगर हम उसे रसीला शब्द से अलग करते हैं तो हमारे पास रह जाएगा रसी यानि रसी जमा ला तो रसी जमा ला जो है वो यहां पर हमारा सही उद्दर हमें नहीं लग रहा है दूसरा शब्द है सीला यानि अगर हम सीला को अ नक्रियधातु है तो ये भी हमें गलत लग रहा है तीसरा है इला इला हम अगर अलग करते हैं तो रह जाता है रस जमा इला ये हमारा सही उतर हो سकता है क्योंकि जो रस है वो एक शब्द है और शब्द से य librarian जो इला जो शब्दाश है उसे अलग कर सकते है चौथा नहीं है ये शब्द है तो हमारा जो तीसरा option था इला वो हमारा सही उत्तर है यानि रसीला शब्द में जो है इला प्रत्य का प्रियोग हुआ है इसी तरह से जो है आपने अपने जो प्रत्य हैं उन्हें पहचानना है शब्दों से अलग करके यानि आपके पास जो शब्द द है, वो आप सही तरह से पकड़ पाएंगे, सही प्रत्य को चूज़ कर पाएंगे, अगला प्रेशन है, प्रेशन नंबर चार, कालिमा चब्द में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है, तो कालिमा जो उपसर्ग लगता है ना की प्रते तुका जो है वो हमारा सही उत्तर नहीं है दूसरा आप्शन है लिमा लिमा को अगर हम अलग कर देंगे तो रह जाएगा का ये जो है गलत हो जाएगा तो अगर हम तीसरा जो हमारा option है मा, मा को अलग कर देते हो रह जाएगा काली, काली जो है वो हमारा सही उत्तर हमें नहीं लग रहा है, तो हमारा जो चौथा option है इमा, इमा को हम अलग कर देंगे तो रह जाएगा काल, जम्म, इमा, जो काल है वो शब्द है, और इमा जो है वो option है वो हमारा सही उत्तर है प्रेशन नमबर 5 घटती शब्द में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है तो पहला option है ती, ती को हटा दाएंगे तो रह जाएगा घट, घट जो है शब्द है और घट में जब हम ती जोड रहे हैं तो ये क्या है ये एक तधित प्रत्य बन जाएगा क्योंकि घट क्या है वो घटे को कहा जाता है, चीक है, तो यहाँ पर दूसरा option देखे, दूसरा है टती टती को अगर हटा करते हैंगे तो क्या रह जाएगा हमारे पास, घटती से टती हटा दिया तो रह गया घट घट जो है, कोई शब्द या क्रिया धातू नहीं है, तो यह हटा दिजिए घट हम हटा नहीं सकते हैं, क्योंकि घट जो है, वो पहले प्रियुक्त हुआ है बाद में नहीं हुआ है, यह हटाएंगे तो रह जाएगा घटत, घटत जो है ना कोई शब्द है, और ना ही कोई धातू या क्रिया है तो हमारे पास रह जाता है, option number one यानि one ही जो है, हमारा सही उत्तर है यानि घटती सब्द इसमें ती प्रते का प्रियोग हुआ है यानि घट जमाती, घटती तो यह हमारा सही उत्तर है प्रशे नम्बर छे ओडनी शब्द में किस प्रते का प्रियोग हुआ है ओडनी शब्द में कौन सा प्रते लगा है चार option है ओड, रनी, नी या ओ ओड जो है, वो हम ओडनी शब्द से अलग नहीं कर सकते, क्योंकि ये पहले प्रियोग दुआ है रनी हम जो है शब्द से अलग करेंगे तो रह जाएगा ओ और ओ जो है कोई शब्द या धातुक्रिया नहीं है तो यह जो है गलत हो जाएगा नी को अलग कर देंगे तो रह जाएगा ओर तो यह जो है हमारा सही उतर हो सकता है क्योंकि ओ को भी हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो भी जो है शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है तो ओर नी शब्द में जो है नी प्रत्य का प्रियोग हुआ है यानि तीस्ता जो हमारा option है वो हमारा सही उत्तर है प्रेशिय नमबर 7 कठिनाई शब्द में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है जो कठिनाई शब्द है उसमें कौन सा प्रते जुड़ा है चार आप्शन है आई, ई, नाई या कट तो आप यहाँ पर जो है कठिनाई शब्द से ये शब्दाश अलग करके देखिए कठिनाई से आई अलग किया तो क्या रहे गया कठिन ये हमारा सही उतर हो सकता है लेकिन हम बाकी आप्शन को भी डख कर देख लेते हैं कठिनाई से इ को अलग किया तो रहे गया कठिना, कठिना जो है वो कोई शब्द नहीं है तो ये हमारा गलत हो गया तीसरा है नाई, नाई को अलग कर दिया तो रहा गया कठी, ये भी शब्द नहीं है, नाई कोई क्रिया है, नाई कोई धातु है तो ये भी हमारा गलत हो गया कट को हम अलग नहीं कर सकते क्योंकी यह प्रत्या नहीं है क्योंकि यह शब्द के शुरू में प्रिज़़ हुआ है क्या है हमारा जो पहला आप्शन है आई वो हमारा सही उत्तर है क्योंकि कठिनाई शब्द से अलग हम आई करेंगे तो रह जाएगा कठिन जमा आई यानि कठिनाई शब्द में आई प्रते का प्रयोग हुआ है यानि हमारा पहला जो हमारा option है वो हमारा सही उत्तर है question number 8, चालू शब्द में किस प्रते का प्रयोग हुआ है चार option है लू, आलू, चा या उ तो हम चालू शब्द से जो है हर एक शब्दाश को अलग करके देखेंगे चालू से लू अलग किया तो रहा चा, यानि ये हमारा सही उत्तर नहीं हो सकता, दूसरा है आलू आलू अलग किया तो रह गया च, ये भी हमारा सही उत्तर नहीं हो सकता, चा को हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि ये शब्द के शुरू में प्रियोग हुआ है उ को अलग क्या तो रहा चाल यानि चाल जमा उ बना चालू तो ये जो है हमारा सही उत्तर है यानि चौथा जो हमारा option है वो सही है चालू शब्द में जो है उ प्रत्य का प्रयोग हुआ है question number 9 वास्तविक शब्द में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है जो वास्तविक शब्द है उसमें कौन सा प्रत्य जुड़ा है हमने धूनना है 4 option है विक इक वा या वास तो यहाँ पर देखे विक विक अलग किया तो रह गया वासत वासत जो है वो कोई शब्द नहीं है एक अलग किया तो रहा वास्तव वास्तव जो है वो शब्द है तो यह हमारा उतर हो सकता है बाकी भी देख लेते हैं वा हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि यह शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है व Q10. समाजिक शब्द में किस प्रत्य का प्रोग हुआ है? जो समाजिक शब्द में कौन सा प्रत्य जुड़ा है? चार आप्शन है. विक, एक, वा या वास. तो यहां पर आप कन्फ्यूज हो सकते हैं कि जो यहां पर शब्दांश दिये गए हैं, उन मैसे जो है तीन शब्दा नहीं किया गया है. तो यहां पर केवल जो दूसरा आप्शन है, एक, वो हमारा सही उत्तर है कि समाज जमाएक बना सामाजिक. इस तरह से जो है आपको कन्फ्यूज करने के लिए दिया जा सकता है, लेकिन आपने जो है शब्द को देखना है, जहां से जो है अपने जो आप जो बचेगा, उसे जो है आपने अपने शब्द से अलग करके देखना है, और देखना है कि क्या वो आपके शब्द में है, और अगर आपके शब्द में है, तो उसको अलग करके जो है, क्या आपके पास कोई शब्द सही बच रहा है, या धातु सही बच रही है, तब जाक जो है आप अपने उत्तर को टिक कर सकते हैं तो यहां समाजिक शब्द में जो है एक शब्द का तो यहां पर जो है समाजिक शब्द में एक प्रत्य का प्रियोग हुआ है यानि हमारा जो दूसरा option है वो हमारा सही उत्तर है प्रेशन नमबर 11 पालक शब्द में किस प्रत्य का प्रोग हुआ है पालक शब्द में कौन सा प्रत्य जुड़ा है चार आप्शन है क, लक, पा या पाल तो यहां पर देखें तीसरा और जो चौथा आप्शन है पा या पाल उसे हम जो है नहीं टखेंगे क्योंकि ये शब्द के शुरू में प्रुक्त हुए हैं और जो प्रत्य है वो अंत में जूटते हैं तो क और लक रहा क को जो है अगर हम शब्द चे अलग करेंगे तो रह जाएगा पाल ये हमारा सही हो सकता है दूसरा आप्शन है लक को अलग करेंगे तो रह जाएगा पा पा जो है कोई शब्द या धातू या क्रिया नहीं है तो हमारा जो पहला आप्शन है क वो हमारा सही उत्तर है यानि पाल जमा का पालग तो जो ये हमारा पहला option है वो हमारा सही उत्तर है प्रेशन नमबर 12 मरियल शब्द में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है जो मरियल शब्द है उसमें कौन सा प्रत्य जुड़ा है चार उप्शन है यल, ल, मरी या यल तो यल जो है अगर हम अलग करेंगे तो रह जाएगा मरी मरी जो है कोई शब्दांश नहीं है कोई शब्द नहीं है या कोई धातु प्रते भी नहीं है लो को अलग किया तो रहे गया मरिया मरिया भी जो है कोई शब्द नहीं है मरी को अलग नहीं कर सकते क्योंकि ये शब्द के शुरू में प्रुख्थ हुआ है तो हमारे बास बचा चौथा ओप्शन EL EL को अगर आप अलग करेंगे तो क्या रह जाएगा मर जमा EL तब बनेगा मरियल यानि मर जो है वो शब्द है इसलिए जो हमारा चौथा ओप्शन है EL वो हमारा सही उत्तर है यानि मरियल शब्द में जो है EL प्रत्ते का प्रियोग हुआ है प्रशन नमबर तेरा नेपाली शब्द में किस प्रत्ते का प्रियोग हुआ है चार ओप्शन है आली, इ, ने या पाली अब यहाँ पर आली को अलग करेंगे तो रहे जाएगा नेप, नेप कोई शब्द नहीं है ए को अलग करेंगे तो रहे जाएगा नेपाल, नेपाल जो है शब्द है यह हमारा सही उतर हो सकता है बाकियों को भी देख लीजिए ने को अलग नहीं कर सकते क्योंकि शब्द के शुरू में प्रोगत हुआ है पाली अलग कर देंगे तो रहे जाएगा केवल ने ने जो है कोई शब्द नहीं है तो जो है हमारा दूसरा ओप्शन ए वो हमारा सही उत्तर है यानि नेपाली शब्द में जो है यानि नेपाल जमाई नेपाली प्रेशन नमबर 14 देवरानी शब्द में किस प्रत्य का प्रोग हुआ है चार ओप्शन है नी, रानी, देव या आनी अब जो है देवरानी शब्द से हम नी अलग कर देंगे तो रहे जाएगा देवरा कोई शब्द नहीं है रानी को अलग करेंगे तो रहे जाएगा देव देव शब्द है लेकिन रानी जो है वो कोई प्रत्याई नहीं है क्योंकि आपने प्रत्याई में पढ़ा कि जो प्रत्याई है उसका कोई स्वतंतर रूप नहीं होता है उसका कोई अर्थ नहीं होता है लेकिन रानी का अर्थ होता है रानी एक शब्द है अता ये हमारा सही उद्दर नहीं हो सकता है ये भी आपने माइन में रखना है आपने केबल ये नहीं देखना है कि आप आपने जो आपको आप्शन दिये है उस मैसे आपने जो आपका प्रत्याय नहीं हो सकता क्योंकि प्रत्याय का जो है कोई अर्थ नहीं होता है प्रत्याय जो है वो स्वतंत रूप से प्रियोग नहीं किये जाते हैं तो रानी जो है वो हमारा सही उत्तर नहीं है तीसरा है देव देव भी सही उत्तर नहीं है क्योंकि ये शब्द के श सही उत्तर है प्रिश नमबर पंद्रा पियकर शब्द में किस प्रत्य का प्रोग हुआ है चार आप्शन है कड़, पिय, अकड़ या कड़ जो पहला है कड़ उसे जो हम हटा देंगे तो रह जाएगा पिय, पिय जो है वो कोई शब्द नहीं है दूसरा है पिय, उसे हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है अकड़ को हम अलग कर देंगे तो रह जाएगा पिव, पिव जो है वो एक धातू है तो यह है अकड़ यहाँ पर हो सकता है लेकिन चौथा उप्शन भी देख लेखते है कड़ को अलग करेंगे तो रह जाएगा पियक पियक जो है कोई शब्द नहीं है तो हमारा जो तीसरा उप्शन है अकड़ वो हमारा सही उतर है यानि पिव जमा अकड़ पियकड़ यह जो है हमारा सही उतर है तो जो ती हमारा सही है यानि पी अकड़ शब्द में अकड़ प्रत्य का प्रोग हुआ है प्रशन नमबर 16 मार्मिक शब्द में किस प्रत्य का प्रोग हुआ है मार्मिक जो शब्द है उसमें कौन सा प्रत्य जुड़ा है मा, मर्म, रक या इक तो यहाँ पर हम अलग करके देखेंगे मा को अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है मर्म को भी हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो भी शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है रख को अलग करेंगे तो रह जाएगा मामी मामी जो है कोई कोई शब्द नहीं है यानि अगर एक जो है उसकी मादरा बड़ी एक होती तो भी जो है एक शब्द बन जाता लेकिन मामी जो है वो शब्द नहीं है एक को अलग करेंगे तो रह जाएगा मर्म मर्म जो है वो एक शब्द है और एक जो है वो प्रत्य है तो यहाँ पर जो है मार्मिक शब्द में एक प्रत्य का प्रोग हुआ है यानि चौथा अप्चन हमारा सही उत्तर है प्रिशन नमबर सत्रा चुनवती शब्द में किस प्रत्य का प्रोग हुआ है अवती, ती, चुन या नवती अब अवती को आप अलग करेंगे तो रह जाएगा चुन जो शब्द है जिसा ही उतर हो सकता है लेकिन बाकियों को भी देख लेते हैं ती को हम अलग करेंगे तो रह जाएगा चुनव चुनव जो है वो कोई शब्द नहीं है तो यह जो है गलत है चुन जो है वो हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है नवती को अलग करेंगे तो रह जाएगा चू चू भी जो है वो कोई शब्द नहीं है तो यहाँ पर जो हमारा पहला option है आवती वो हमारा सही उतर होगा यानि चुनावती शब्द में जो है अवती प्रते का प्रोग हुआ है प्रेशन नमबर 18 भारतिया शब्द में किस प्रते का प्रोग हुआ है चार option है इय, तिय, भार या भारत तो यहाँ पर देखें जो भार और भारत है तीसरा और चौथा वो सही उतर नहीं है क्योंकि वो शब्द के शुरू में प्रोग दूए है दो option रह जाते हैं इय या तिय, तिय को अगर हम अलग करेंगे तो रह जाएगा भार भार जमा तिय, भार जो है वो शब्द है लेकिन तिय जो है वो प्रत्याई नहीं है इय को अलग करेंगे तो रह जाएगा भारत, भारत जो है और इय प्रत्याई है चार option है धल, उ, लाउ या आउ तो यहाँ पर देखे धल को हम अलग करेंगे वो नहीं कर सकते क्योंकि धल जो है वो शुरू में प्रुक्त हुआ है और शुरू में उपसर प्रुक्त होते हैं प्रत्याई नहीं दूसरा option है उ, यानि धला जमा उ ये भी सही उतर हो सकता है तीसरा देखे, तीसरा है लाउ लाउ को अगर अलग करेंगे तो रह जाएगा धो धो जो है वो कोई शब्द नहीं है, कोई धातू नहीं है, क्रिया नहीं है ये भी नहीं होगा चोथा है आउ, आउ को अलग करेंगे तो रह जाएगा धल जमा आउ धल जो है वो एक शब्द है यहाँ पर क्या है हमारे पास दो है दूसरा और चोथा उसमें हमें जो है confusion है यानि धला जमाओ या धल जमाओ तो यहाँ पर जो है हमारा चोथा option सही है यानि धल जो है वो शब्द है और आउ जो है वो प्रते है यानि धलाओ शब्द में जो है आउ प्रते का प्रयोग हुआ है यानि चौथा उत्तर हमारा सही है प्रेशे नमबर 20 दक्षिनी शब्द में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है दक्षिनी जो शब्द है उसमें कौन सा प्रत्य जुड़ा है चार आप्षिन है नी, ई, दक्ष या इनी तो यहाँ पर देखे इनी को अलग करेंगे तो क्या रह जाएगा दक्षी वो कोई शब्द नहीं है ई को अलग करेंगे तो रह जाएगा दक्षिन दक्षिन जो है वो शब्द है दक्ष को अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो शब्द के शुरु में प्रियोग हुआ है इनी को अलग करेंगे तो रह जाएगा दक्ष दक्ष भी शब्द है लेकिन इनी जो है वो प्रत्य नहीं है अतो हमारा जो दूसरा आप्षिन है E वो हमारा सही उतर है यानि दक्षिन शब्द में जो है E प्रत्य जुड़ा तब बना दक्षिनी यानि दक्षिनी शब्द में E प्रत्य का प्रोग हुआ है तूसरा हमारा सही option है question number 21 कतरनी शब्द में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है नी, रनी, कतर या ई तो यहाँ पर देखें नी को अलग करेंगे तो रह जाएगा कतर यह हमारा सही उतर हो सकता है बाकी भी देख लेते हैं रनी को अलग करेंगे तो रह जाएगा कत कोई शब्द नहीं है कतर हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो शब्द के शुरू में प्रयोग हुआ है यह को अलग करेंगे तो रह जाएगा कतरन यह भी कोई शब्द नहीं हुआ तो हमारे पास क्या है पहला option रह गया है नी यानि नी को अलग किया तो रहा कतर यानि कतरनी शब्द में जो है नी प्रत्य का प्रयोग हुआ है यानि पहला option हमारा सही उत्तर है प्रशी number पाइस गुणवान शब्द में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है यहाँ पर हमारे पास चार option है न, आन, वान या गुण नो को अलग किया तो रहा गुणवा गुणवा जो है कोई शब नहीं है आन को अलग किया तो रहा गया तब भी गुणव रहा गया गुणव भी कोई शब नहीं है वान को अलग किया तो रहा गुणव ये हमारा सही उत्तर हो सकता है गुणव को अलग नहीं कर सकते क्योंकि श इसरा option हमारा सही उत्तर है, यानि गुणवान शब्द में जो है बान प्रत्य का प्रयोग हुआए, प्रैशन नमबर 20, बनावट शब्द में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है, चार option है, बन, वत, आवट या, बान, तो यहाँ पर देखिए, बनावट शब्द से हम बन शब् दांश को अलग नहीं कर सकते क्योंकि शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है वट को अलग करेंगे तो बरजा बना बना जो है वो शब्द है लेकिन वट जो है वो कोई प्रत्य नहीं है आवट आवट जो है अगर हम बनावट से अलग करेंगे तो रहे जाएगा बन जमा आवट ये सही उतर हो सकता है बना को अलग नहीं कर सकते क्योंकि वो प्रते नहीं है वो शब्द के शुरू में प्रुख्थ हुआ है तो आवट जो है वो हमारा सही उतर हो गया क्योंकि बन जमा आवट यानि बनावट यानि बनावट शब्द में जो है आवट प्रते का प्र शब्द के शुरू में प्रूगत हुआ है वग्या को भी अलग नहीं कर सकते क्योंकि ये भी शब्द के शुरू में प्रूगत हुआ है निक को अलग करेंगे तो रह जाएगा वग्या और वग्या कोई शब्द नहीं है इक अलग करेंगे तो रह जाएगा वग्यान वग्यान वो शब्द है और एक प्रते जुड़ने पर बना विज्ञानिक यानि विज्ञान जमाइक is equal to विज्ञानिक इस तरह से विज्ञानिक बना यानि विज्ञान शब्द था उसमें एक प्रते का प्रयोग हुआ है विज्ञानिक शब्द में एक प्रते जुड़ा हुआ है तब हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि शब्द के शुरू में प्रुक्त हुआ है दार को अलग करेंगे तो रह जाएगा समझ ये सही उतर हो सकता है आर हम अलग नहीं कर सकते क्योंकि बन जाएगा समझद समझद कोई भी शब्द नहीं है सम को अलग नहीं कर सकते क्योंकि शब्द के शुरू में प्रयुक्त हुआ है और शुरू में उप्रयुक्त होते हैं ना की प्रत्य और सम जो है एक उपसर्ग है तो जो है यहाँ पर हमारा उतर क्या बच जाता है option number two यानि दार समझ दार शब्द में दार प्रत्य का प्रयोग हुआ है यानि हमारा दूसरा option सही उतर है इस वीडियो में हम केवर इतने ही प्रशनों पर चर्चा करेंगे अगर आपको प्रत्य पर और अधिक प्रशन चाहिए यानि अगर आप प्रत्य पर और ज़्यादा MCQs पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हैं वहां पर आपको प्रत्य पर और भी ज़्यादा MCQs मिल जाएंगे इसी तरह से दूसरे विश्यों पर भी अगर आप MCQs चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर सर्च कर सकते हैं और हमारे चैनल को Facebook, YouTube, Instagram और Twitter पर भी follow कर सकते हैं ताकि आप अपनी knowledge को और जादा बढ़ा सकें और अपनी परिक्षा में अच्छा score कर सकें